इडिया चैनल के तुरू मुझे पता चला कि ये कैसी दिल्ली की बेटी के साथ ये हुआ है तो मैंने सुल्तानपुरी पुलिस टेशन में कॉंटेक किया और वहां से मुझे इनके घर का एड्रस मिला और मैं इनके घर में पहुचा मैंने इनकी माता जी को इस बात का आशवाशन दिया कि आप बिल्कुल बेफिकर रही है आपको जैसा भी सपोर्ट की ज़रूरत होगी मैं आपका बेटा होने के नाते करूँगा और तीन दिन से मैं परिवार के साथ हूँ सारी चीजों में अब जो कल से चीजे उठ रही है सबसे पहले जो निधी ने एक बहुत बेबुनियाद आरोप जो है मेरी बहन पे लगाया है कि वो शराब के नशे में धुत थी और उसको इतनी भी सुदबुद नहीं थी कि वो गाड़ी चला पाती उसने पहले कोई ट्रक से टकरानी की कोशिश हुई उसके बाद जो है वो इस गाड़ी से टकराती है तो मैं पोस्मोटम के आधार पे पोस्मोटम की रिपोर्ट के आधार पे आप सब को बताना चाता हूँ ये देखिए एब्डॉमन जो है अब्डॉमन में इसमें क्लियरली मेंशन है इस टमक में सेमी डाइजेस्टेट फूड मटेरियल प्रेजेंट एन वॉल है नो एब्नॉर्मिलिटी डिटेक्टेट मतलब की अब्डॉमन में किसी भी तरीके का कोई अल्कॉलिक पदार्थ नहीं पाया गया है मैंम अल्कॉल पाया जाता तो इसमें लिखा होता कि केमिकल वहाँ पर जो है अल्कॉल मिला है अगर उसमें इस टमक में वो ये कहने सिर्फ फूड पार्टिकल मिला है मतलब कि अलकॉल कहीं से कहीं तक नहीं था दूसरी बात सर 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 एक बहुत बड़ी breaking news आप लोगों को दूँगा और वो इतनी भयंकर breaking news है कि आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा post-mortem report के हिसाब से अंजली का जो brain है वो अभी भी missing है जो उसका भेजा था जिसको हम brain कहते हैं वो 5-6 km की बरबरता के बाद कहीं कंजावला रोड पे गिर गया और brain जो है वो missing है और ये brain missing होने के बाद में जब मैंने post-mortem में देखा इसको भी मैं आपको बताऊंगा brain matter missing brain matter missing जो भी बात करेगा वो तत्यों के आधार पे करेगा कोई निधारा बात नहीं करूंगा इस जब से मुझे ये जब से मुझे ये पता चला है कि मेरी बहन का brain ही missing है अभी तक उसकी post-mortem में brain नहीं मिला दिल्ली पुलिस brain भी नहीं देख पाई तो मैं इस मदर को अब सिर्फ मदर नहीं करूंगा मैं इसको एक नाम दूंगा जो medical terminology में होता है sadism mother sadism mother मतलब होता है किसी को मारना एक अलग होता है और किसी को painful मौत देना अलग होता है यहां पे औंजली के साथ जो हुआ है धीरे धीरे पेन दे के मारा गया है Post-mortem Report के हिसाब से उसके शरीर पे तक्रीबन 40 injuries आई है मैं ये भी आपको दिखाना चाहता हूँ सारे मीडिया इसको देखें, टोटल 46 इंजूरीस उसकी पूरी बॉडी में आई हैं इस 40 इंजूरीस में जो उसकी बॉडीस में आई हैं इसमें तक्रीबं 20-25 जो हैं वह tyl्रेज्द एब्रेशन है ड्रेज्द एब्रेशन जो टर्मेलॉลोजी मेडिकल में होती है आप इसको इस तरीके से मानके चलिए कि जब 13 किलोमीटर में बॉडी जो थी वो घिस्टा रही थी तो जमीन और बॉडी के बीच में हीट जनरेट होती है और हीट जनरेट होने के बाद वो एरिया जो है इसकिन का वो जल जाता है कम से कम बॉडी में 25 से 26 ऐसे माक्स है जहां पर उसको ग्रेज डेबरेशन हुआ है 40 इंजूरीस टोटल नो टाउन हुई है अच्छा पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में इस बात का भी खुलासा हुआ है कि सम इंजूरीस आर इंकॉंस्पीशियस ड्यू टू ब्लैकनिंग इसमजिंग और ब्रश बन बन मींज जब ये 13 किलोमीटर की बरबरता हो रही थी तो उसकी बॉडी और जो जमीन का सर्फेस था वो इस तरीके से टकराया कि वहाँ हीट जनरेट हुई है और काफी जो बॉडी पार्ट है वो ब्लैकनिंग भी हो गई है जिसमें पोस्टम में वो सब चीजों का पता उनको नहीं लग पाया कुछ ऐसे पार्ट भी है अच्छा इसमें जो फाइनल अच्छा जागर मैं आपको चेस्ट के बारे में बताता हूँ तो रिब्स जो है वो पीछे से एक्सपोज हो चुके थे एक्सपोज फून दा बैक ग्राइंडिंग अफेक्ट ऑफ रिब्स शापनिंग और जो सबसे इंपोर्टेंट है आपको जानना बहुत ज़रूरी है दोनों लंग्स जो है वो बहार आ चुके थे लंग्स जो एक बहुत इंपोर्टेंट ओर्गन होते हैं किसी की भी बॉड़ी के लिए आपने देखा कि कोविट में कैसे कोविट 19 वेरियंट ने जो है लंग्स में जाके लोगों को ब्रीटिंग प्रॉब्लम कराई और कोविट सेकेंड वेरियंट में कैसे लोग मरे तो इसका जो लंग्स था एक्स पोजीशन ओफ लंग्स लंग्स की पोजीशन चेंज हो चुकी थी और वो मर चुकी थी पांच से छे किलोमीटर की बरबरता तक वो सहन कर पा रही थी